नमस्कार, मैं हूं आपके साथ साक्षी और आप देख रहे हैं next9Life। आज की वीडियो में हम बात करेंगे shivpal yadav और akhilesh yadav की। फिलहाल मैनपुरी उपचुनाव को लेकर shivpal yadav और akhilesh yadav दोनों साथ में दिखाई दिए और यहां पर एक ही मंच पर शेयर करते हुए नजर आए हैं। तो वहीं देखने को मिला कि यहाँ पर कहीं ना कहीं चाचा और भतीजे के बीच एकजुटता दिखाई दी है। dimple yadav का चुनाव प्रचार करने के लिए रविवार को दोनों इटावा के सैफई भी पहुंचे हैं और साथ ही बड़े लंबे अरसे बाद चाचा भतीजे ने यहाँ पर दिल मिलते हुए उनके दिखाई दिए। जिस तरीके से मंच पर shivpal yadav akhilesh yadav गुलदस्ता देते हुए उनका स्वागत हुआ है, उसके बाद झुककर akhilesh yadav ने shivpal yadav के पैर भी छुए हैं। इसे कहीं ना कहीं आने वाले लोकसभा चुनाव में बीजेपी का खेल बिगड़ता हुआ दिखाई दे रहा है। अगर अखिलेश चाचा शिवपाल के साथ जैसी ट्विनिंग हो गई तो बीजेपी में यूपी के में बड़ा खतरा हो जाएगा। बीजेपी के लिए सबसे बड़ा खतरा हो जाएगा यूपी में, क्योंकि अगर चाचा भतीजे एक हो जाते हैं तो यहाँ पर जो बीजेपी सोच रही थी वो काम मुश्किल हो जाएगा। उत्तर प्रदेश के दो विधानसभा सीटों और एक लोकसभा सीट उपचुनाव होने हैं, लेकिन उसी बीच मैनपुरी के लोकसभा चुनाव होने हैं जिसमें अभी dimple yadav खड़ी हैं। यहाँ पर रघुराज जो बीजेपी ने भी जिनको यहाँ पर खड़ा किया है सामने, तो बहुत जल्द 5 दिसंबर को इसका मतदान होगा और 8 दिसंबर को रिजल्ट आएगा, तो इसका इंतजार है। अभी जो है प्रचार प्रसार हो रहा है, ये देखने के लिए जो है यहाँ पर पूरी तरीके से shivpal yadav akhilesh yadav तैयार हो गए हैं, प्रचार प्रसार कर रहे हैं। साथ ही akhilesh yadav के चेहरे पर वो डर दिखाई दे रहा है। बीजेपी ने जिस उम्मीदवार को खड़ा किया है उसके सामने क्या dimple yadav टिक पाएंगी या नहीं, या उनके हाथ से मैनपुरी सीट छिन जाएगी। यहाँ पर एक बहुत बड़ा इम्तिहान जो SamajwadiParty के लिए होगा कि नेताजी के होते हुए मैनपुरी के इलेक्शन हमेशा हुए हैं और वो जीते भी हैं, लेकिन नेताजी के जाने के बाद ही पहला इलेक्शन होगा, पहला चुनाव होगा यहाँ पर akhilesh yadav के लिए, dimple yadav के लिए, shivpal yadav के लिए, और उनके लिए जीतना भी बहुत यहाँ पर एक चुनौतीपूर्ण कार्य होने वाला है कि यहाँ पर किस तरह से, क्योंकि सामने बीजेपी खड़ी है और यूपी के चाहे वो आजम का गढ़ हो चाहे वो अखिलेश का गढ़ हो, बीजेपी ने वो हथिया लिया है। मैनपुरी के लिए बहुत बड़ा सवाल होगा। देखने वाली बात होगी कि आखिर कौन वहां पर जो है अपने पैर पसारता है। इसी बीच आ रही एक वीडियो आपको दिखाने जा रहे हैं, जहां पर ये वीडियो आप देख सकते हैं अखिलेश और shivpal yadav किस तरह से आपसी संबंध दोनों के दिखाई दे रहे हैं। अपडेट्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।
नेताजी ने कभी भी जसवंत नगर के लोगों को अपने दूर का नहीं समझा, अपने परिवार का सदस्य ही समझ करके उन्होंने जिंदगी भर यहाँ के लोगों के बीच में काम किया। मैंने कई मौकों पर कहा कि नेताजी ने मैनपुरी को बनाया और मैनपुरी की जनता ने नेताजी बनाया। और सच्चाई यह है कि जीवन भर के संघर्ष ने और आप लोगों के सहयोग ने नेताजी को देश में नेताजी बनाने का काम अगर किसी ने किया तो जसवंत नगर विधानसभा के लोगों ने। यहाँ कोई ऐसा नहीं जो न जानता रहा हो। नेताजी के साथ रहने वाले यहाँ के बहुत सारे लोग हैं और समय समय पर इनके परिवार के लोग भी जेल गए हैं। कभी कभी जिन्हें मैं पहचान नहीं पाता हूं, अपनी जेब से कभी पुराने सर्टिफिकेट निकाल करके दिखाते हैं कि देखो किस जमाने में हम नेताजी के साथ जेल में गए हैं। इसलिए जब चुनाव होने जा रहा है और वो हमारे बीच नहीं है, इस चुनाव को पूरा देश देख रहा है।
तो ये सही है कि आप लोगों ने हमसे कहा था एक हो जाओ, तो हम तो एक हो गए। बताओ हो गए? जब हम एक हो गए हैं तब आपकी जिम्मेदारी है कि पुराना जो विधानसभा वाला रिकॉर्ड है वो आपको तोड़ना है, रिकॉर्ड तोड़ना है और जीत उससे बड़ी कराना है। बताओ बताओ कराओगे? हाथ उठा के बताओ। तब तो हाथ उठाया है, अब तो काम करना है। और हाथ उठा करके अगर काम नहीं किया तो फिर वो तो झूठ हो जाएगी। तो फिर उठाओ हाथ, एक बार फिर उठाओ, झूठ नहीं, आज ही से काम करना है, आज ही से काम करना है। वोट नहीं कह करके आप लोगों को जिम्मेदारी देते हैं। ये प्रतिष्ठा का चुनाव है। डिम्पल हम लोगों की बहू है, तो ये सम्मान की लड़ाई है। अब सारे रिकॉर्ड आप सब लोगों को इसी चुनाव में तोड़ना है और सबसे बड़ी जीत कराना है, कराना है। और फिर बातें और बाद में होंगी, अभी तो जनसभाएं भी होंगी बड़ी बड़ी, उसमें बातें और होंगी। जय हिंद।